नमस्कार, MV Health Tips चैनल में आपका स्वागत है। तो आप खानिकारक चीजों का इस्तेमाल करना ही नहीं चाहिए। इसके साथ ही इन्हें टॉक्सिट नहीं होता। इतना ही नहीं यह आपकी जेप पर भी बहुत बारी नहीं पड़ेगा। तो दोस्तो आईए अब डियोडरिंट बनाने के लिए आपको किन किन समानों की जरोड होती है वो मैं आपको बताती हूँ। तीन चमज नारियल का तेल, तीन चमज बेकिंग सोडा, दो चमज शिया बटर, दो चमज अरारोट है कुदरती तेल लें। शिया बटर और नारियल के तेल को थोड़ा सा मिला लें और उसे पिगला लें। इसके बाद बेकिंग सोडा और अरारोट को अच्छी तरह से मिला लें। इसमें कुछ कुदरती तेल मिलाएं और इसका मिश मना कर गिलास में कंटेन करकर रख लें। इस मिशन को ठंडा होने दें। और जब तक ये ठंडा ना हो जाए, इसे किसी कंटेनर में ना भरें। और अब आप इसे डियोडरेंट की तरह इस्तिमाल कर सकते हैं। बजार में मिलने वाले डियोडरेंट वास्तव में पसीने निकालने वाली ग्रंथियों को बंद कर देती हैं। जिससे हमारे शरीर का काफी बुरा असर पड़ता है। लेकिन यह स्प्रे ऐसा नहीं करता। यह शरीर से पसीना और उसके साथ साथ हानिक कारक शैलियों तत्वों को भी निकालने में मदद करता है। यह केवल पसीने की गंद पैदा करने वाले बैक्टीरा को मारती है। तो देर किस बात की आप घर पर ही बनाईए डियोडरेंट। यह डियोडरेंट इस गर्मियों में पसीने की गंद से लड़ने में स्मार्ट तरीका है। इससे ना तो आपके जेब में कोई असर पड़ेगा और साथी साथ आपकी तवचा भी स्वस्त रहेगी। तो दोस्तो ऐसी ही कुछ रुमांचक वीडियो जानने के लिए मेरा चैनल जल्दी से जल्दी सस्क्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।